कि सरकार का फोकस नहां है कि जनता की मून भूत मस्ता है उत पर बिलकुल ही नहीं कि फोकस कहां चरा गया है तो बहुत भी साथ जो मैं बार बार बोलता हूं तरह बंदी फोकस है जो घटिया बालू की नीति है अभी आप देख ली जिज़िए जा नलंदा जिर्ए को ले प्रती दिन ये सरकार 55 से 60 कड़ूर प्रत्रान करा देगे अपूरा का पूरा हमारा जो चौश्री स्माजे उसके लाखों लोग साब जेल जाते हैं तो सरकार का टो 55 को नुख्तान है जिके जदीयू कमजोर हूआ इसका तो सामने आपके सामने साब आही गया पहली वार इनके नेसित में चुनाव लों को लें और इस पाद जरा समझिए कि भाई आप कहते कुछ हैं आप करते आप लोग कुछ हैं तो लोहिया जी को क्या नारा देते हैं जी कहते हैं कि जिसकी जितनी आवादी होते हैं उसकी भागेदारी होनी चाहिए आप भताईए यह तो पूस्पत है कि सरकार का फोकस कहा है तो जनता की मूल भूत मस्चाय है उस पर बिल्कुल ही नहीं फोकस कहां चरा गया है बस वही साहब जो मैं बार बार बोलता हूं तरह बंदी फोकस है जो घटी आप बालू की नीती अभी आप देख ली जिज़े नलंदा जी ने कुले लिजिए मैं गय को क्या है तो बोला भी साहब जब 2005 में सरकार बनी थी नितीसवाब उप्वी तो देर सोच दो सुर्पे ट्रॉली मिलता था बालू साल पर पहले उड़ाई हजार था और आज 8000 रुपे साहब एक ट्रेक्टर बालू को सिमत है आखिर नलंदा जिला किसान जो भी मज़ूर जो भी लोग अपना मकान बनाना चाहेंगे कि कहां तो पैसे इतना लाएंगे जी फोकस अपका कहा है आप दिन मरू सरा बंदी सरा बंदी मैंने बताया ना प्रती दिन ये सरकार 55 से 60 करोड़ का नुक्सान करा देगे पूरा का पूरा हमारा जो चौसरी समाज है पासी देखे जदियू कमजोर हुआ इसका तो सामने आपके सामने साब आही गया पाहली वार इनके नेसित्त में चुनाब लोगों ने लड़ा और आई पास जड़ा समझे कि भाए आप करते कुछ हैं आप करते आप लोग कुछ हैं तो लोहिया जी को क्या नारा देते हैं जी जाते हैं कि जिसकी जितनी आवादी होते हैं उसकी भागेदारी होनी चाहिए आप बताईए तो पूछ